अ, manish kashyap चड्डी छाप पत्रकार हैं, सीधे से बात जानिए, एकदम चड्डी छाप हैं। और अ, मेरे बड़े भाई हैं वो तो मतलब झांट ऑफ बिहार कहते हैं, इसको एडिटिंग कर दीजिएगा। ससुरा इतना जो है उतना मतलब दिग्गज दिग्गज इंजीनियर के पास जाता है, मंत्री के पास जाता है, कैसे बोल लेता है। उस दिन हमारा समझ में आया चार चार को बॉडीगार्ड है और जानिए कि एकदम बहुत निठा है, ठीक ना। अगर उसके सामने कोई टी भी बोल दिया तो समझिए कि उसकी कहानी खत्म, ठीक ना। हम भी वहां पर उठा रहे थे और सवाल भी उठा रहे थे और डांट दे रहा था और डांट देना रहा और आपके चुप बढ़िया भी पत्रकार भी जो है चुप रह जाएगा। क्यों रहेगा? क्योंकि अगर चुप नहीं रहेगा तो समझिए ना कि उसको जो है manish kashyap तो नहीं मारेगा, मतलब ऑन हाँ बॉडीगार्ड से पक्का पिटवा देगा, आपको उठवा देगा, सीधी सी बात है।
अपने बॉडीगार्ड से पिटवा देगा।
इसलिए जब हमने उससे सवाल किया तो एकदम गर्मियाया। आप वीडियो में देख सकते हैं कि हमको अरे मतलब ऐसे उसका वर्ड से आप अंदाजा लगा सकते हैं, अरे तुरे के इसलिए बोल रहा है और हम इसलिए सुन रहे हैं क्योंकि बॉडीगार्ड जो है खड़े थे उसके, ठीक ना। इसलिए सोच रहा आ, कहीं भी जाकर इस तरीके से जो है लड़ाई जो है नया वर्ड लेकर आया पत्रकारिता में, इस तरीके से बोल पाता है क्योंकि उसके पास चार चार बॉडीगार्ड हैं। इसलिए मुझे लगता है कि ये पत्रकार कम है और ये हाँ गुंडा ज़्यादा है और दबंगई है।
गुंडा ज़्यादा है।
और वीडियो में इनको देख सकते हैं और ऐसे लोगों का मुझे नहीं लगता है कि ज़्यादा जो है अ, अ, टाइम पीरियड है।
अच्छा कहीं ना कहीं तो
छात्र जो अपने शिक्षक को गाली देता है और उसके लिए manish kashyap चला जाता है कि बताओ शिक्षक को तुम कैसे गाली दिए, अब इसे ससुरा बिहार का विकास कैसे होगा, कोई हमको बताइए।
जी।
को बोले हैं ना इतना अ- अभद्र टिप्पणी किया, अगर लड़का जो एफ आई आर कर देता है जेल के सलाखों के पीछे चल जाएंगे और मैं इनका सन ऑफ बिहारी गिरी निकल जाएगा, ठीक ना। लेकिन यह है कि लोग थोड़ा सा रिस्पेक्ट करते हैं मीडिया गिरी, वो भी तो ऑथोराइज मीडिया नहीं है, ठीक ना।
जी।
अब एगो माइक उठाकर पत्रकारिता करने लग रहे हैं और थोड़ा सा लाइक व्यूज ज़्यादा आ गए हैं, इसलिए मतलब खुद को जो है शहंशाह और डंकापति समझने लगे हैं। ये भूल कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि अ, खत्म हो जाएगी और एक वक्त आया ऐसा आएगा कि लोग जो है ऐसे लोगों को देखना बंद कर देगी। कि जब से सोशल मीडिया की शुरुआत हुई तब से दो कौड़ी के पत्रकार पैदा हो गए और माइक उठाकर पत्रकारिता करने लगे, उसी में से अपनी जगह बनाने वाले manish kashyap. ये बोलता है चड्डी छाप पत्रकार तो लगता है कि एकदम बिल्कुल बेसुरा, और इसको इसलिए ज्यादा फॉलो किया जाता है क्योंकि ज्यादा चिल्ला चिल्ला कर बोलता है। अब देखिए कोई भी कोई चिल्ला कर बोलेगा तो नहीं आदमी सोचता कि क्या हो गया क्या हो गया, और उससे आदमी रो कर वीडियो देखता है और उसी से आदमी फॉलो हो जाता है। उनके पास जब हम पूछे कि आपका मास कम्युनिकेशन का कोई डिग्री है तो उनके पास कोई मास कम्युनिकेशन का डिग्री नहीं है और मेरे पास भी मास कम्युनिकेशन का डिग्री नहीं है। हम लोग सब सोशल मीडिया के पत्रकार हैं, तो अ, ये अलग बात है उनको उनका फॉलोअर्स ज़्यादा हो गया, मेरा फॉलोअर्स कम है, तो किसी के फॉलोअर्स देखकर उसको मुझे नहीं लगता कि रिस्पेक्ट करना चाहिए। मुझको गर्व है कि मेरे अ, साथ जुड़े ज़्यादातर लोग हैं, अ, वो हाशिए पर खड़े लोगों की आवाज़ उठाते हैं और उनमें से आप भी एक हैं। वो चिल्ला चिल्ला कर बोलता है, ठीक ना। लेकिन रवीश कुमार को आप कभी चिल्लाते हुए नहीं देखे हैं, फिर भी आज उनको देख में देश में देखा जाता है और न सिर्फ देखा जाता है बल्कि उनके फॉलोअर्स और लाइक कमेंट सब ज़्यादा है। रहा बात की अ, वैसे लोग जो है, अब देखिए manish kashyap जो है जिस जाति से है तिवारी ब्राह्मण सवर्ण है, सवर्णों की संख्या इस देश में पंद्रह परसेंट है और हमारी संख्या पचासी परसेंट है।
जी।
मतलब अगर आज उनके तीन मिलियन फॉलोअर्स हैं तो उसमें नब्बे परसेंट हमारे व्यूअर्स हैं।
है किसी का गर्दन पर जब छुरा चलने लगता है, बेटी बहनों के साथ छेड़खानी होती है, तब जो है याद पड़ता है बहुजन पत्रकार का।
जी।
उस समय वो नहीं आएगा, manish kashyap नहीं आएगा रिपोर्टिंग करने के लिए। उस समय आप जाइएगा, उस समय हम आएंगे। कि ऐसे लोगों को ना घमंडी हो गए हैं। आज अगर यहाँ पर दलित किसी बेटी का जो है रेप हो जाएगा ना, manish kashyap नहीं आएगा भाई, हम ही जाएंगे और आप जाएंगे और मेरे जैसे जो सैकड़ों बहुजन पत्रकार आएंगे, उस समय manish kashyap जो है नहीं जाएगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं IR24 NEWS और मैं हूं युवराज। अभी मैं बिहार के बक्सर जिले में मौजूद हूं और यहां पर मेरे एक साथी, यूं कहिए तो jantantra khabar के पत्रकार नरेंद्र बसंत जी मुझे मिले हैं। उनसे कुछ बातें मैं करने का प्रयास करूंगा, चूंकि मैं इनको सोशल मीडिया के माध्यम से देखता आया हूं, तमाम लोगों से मिलते जुलते हैं। एक बार इन्होंने, अ, बिहार के पुत्र कहे जाने वाले son of bihar manish kashyap ji से भी मिले हैं और बहुजन, अ, समाज पर कुछ सवाल किए हैं। इनसे पहले हम जानने का प्रयास करेंगे। अ, सर, स्वागत है हमारे चैनल में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको और आपके अ, चैनल को भी, IR24 NEWS को भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आज आप इंटरव्यू करने के लिए हमारे गृह जिला बक्सर में आए। आपका स्वागत है मेरे तरफ से भी।
जी, देखिए, पहले तो आप अपने संघर्ष थोड़ा सा हमारे व्यूवर्स को बता दीजिए कि क्यों आपने पत्रकारिता को चुना और क्यों इस क्षेत्र में आए, क्या सोच करके आप इस क्षेत्र में अपना करियर बनाने का प्रयास किए और आज आप लोग, आपको कुछ लोग जान पा रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से।
देखिए, अ, शुरुआती दौर में जब लॉकडाउन था तो लॉकडाउन में सभी लोगों को क्वारंटाइन किया जा रहा था और क्वारंटाइन के माध्यम से जो है, अ, लोगों को बताया जा रहा था कि स्कूल में ही रहना है और हम लोग भी लोगों को बता रहे थे कि अरे स्कूल में रहना है और बाहर निकलिएगा तो कोरोना से हम लोग भी संक्रमित हो जाएंगे। तो अब हुआ ये कि लोग निकलने लगे तो हम लोग माने कर, मारना करने लगे और लोग हमसे झगड़े करने लगे कि अरे तू कौन होता है। उसके बाद हमने कई पत्रकारों को, बक्सर के जो माने जाने पत्रकार हैं, उनके पास हमने कॉल किया, जिसके अच्छे खासे व्यूअर्स आते हैं और, अ, सब्सक्राइबर भी अच्छे खासे हैं। तो उनके पास फ़ोन, अ, करने पर सीधे बोले कि कितना पैसा दीजिएगा आने पर।
जी।
तो उस वक्त सोचे कि यार क्या इसके पास है, अ, अ, जो कि इतना पैसा ही मांग रहा है, जबकि एक वीडियो छोटा बनाना है। तो इसके बाद हमने क्या किया कि अपने से ही खुद से बिना माइक का, अ, वीडियो बनाना शुरू किया और शुरुआती वीडियो मैंने बनाया तो उसका, अ, 800 व्यू गया था, कोरोना काल में बनाया था। तो थोड़ा बहुत हमको लगा और कमेंट भी पॉजिटिव आया था कि अरे नरेंद्र तू तो बहुत बढ़िया कर रहा है, लोग शेयर किए थे। और पहली बार चूंकि 800 भी मेरे लिए एक बहुत बड़े मायने रखती थी, तो उसके बाद मेरा हौसला बढ़ा और लगातार जो है मैंने काम किया।
जी।
और इसके अलावे दूसरा मुद्दा ये कि, पहला मुद्दा तो ये कि मतलब इसके कारण से मैंने दिमाग में आया कि करना चाहिए। दूसरा ये कि, अ, हमारे क्षेत्र में जो है काफ़ी संवेदनशील एरिया है बक्सर जिला का, और लगातार इसमें बहुजन तबके पर, एस सी एस टी और ओबीसी पर लगातार जो है जो सवर्ण जाति के लोग हैं लगातार अत्याचार करते रहते हैं। इसमें कहीं दो राय नहीं है, jantantra khabar से जो जुड़े होंगे वो जानते होंगे। तो कोई इनका आवाज़ नहीं उठाता था, तो मुझे लगा कि इनका एक मसीहा बनकर उभरना चाहिए और इनको सपोर्ट करना चाहिए। मैं अगर बोल सकता हूँ तो ये अपने बोलने के माध्यम से इन लोगों की आवाज़ उठाकर मैं बुलंद करूँ। और इसके बाद मैंने अ, माइक को ऑनलाइन परचेज़ किया, उसके बाद पत्रकारिता करने लगा और पत्रकारिता में लोग पसंद करने लगे और इस एक तरीके से अ, बहुजन के तबके के लोग जो है जानने लगे और पहचानने लगे और काफ़ी अच्छा लगा।
देखिए, जब आपने बात किया पैसों की, जब आपने पत्रकारों को, तमाम जितने पत्रकार हैं अच्छे खासे जिनके फॉलोअर्स हैं, उनको आपने कॉल किया तो वो आपसे पैसे की डिमांड कर रहे हैं और अभी अ, लोगों की वजह से, यूँ कहिए तो सोशल मीडिया की वजह से आप भी उन पत्रकारों से कम नहीं रहे हैं, तो क्या आप भी कुछ ऐसा चार्ज वार्ज लेते हैं?
नहीं, ऐसा मैं चार्ज वार्ज नहीं लेता हूँ, झूठ नहीं कहूँगा। अ, देखिए हम लोग जनरली अ, जब भी मुद्दा होता है तो गरीबों का ही मुद्दा उठाते हैं और ख़ासकर दलित अति पिछड़े का उ उठाते हैं। तो आप जाइए ना, पहले तो रिपोर्टिंग करने के लिए आते हैं तो घर की स्थिति देखकर मन मन लगता है कि हम ही जो अपने जेब से निकाल कर दे दें, तो फिर उनसे पैसा माँगने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है। बस उनका आवाज़ उठा दें, बस यही मतलब उनसे पैसा लेना अ, के रूप में मैं समझता हूँ।
क्योंकि देखिए अभी आपका चैनल भी कुछ अच्छा खासा ग्रोथ नहीं हुआ है, यूँ कहिए तो एक इतना मुकाम पर पहुँच चुका है कि आपकी बातों को बहुत लोग सुन सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा लोग सुन सकते हैं, अभी उस लायक भी आपका चैनल नहीं है, तो इसका खर्च कहाँ से अफोर्ड कर पाते हैं आप?
अ, मैं खुद का होम ट्यूशन पढ़ाता हूँ और होम ट्यूशन से जो अ, 1500-1600 रुपए हो जाते हैं, उससे जो है अ, गाड़ी में डाला जाता है पेट्रोल और उससे हम लोग कहीं आ जा पाते हैं। इसके अलावे अ, कहीं कहीं लोग बुलाते हैं नेता वगैरह, ठीक ना, तो 10 अ, 100-200 डाल देते हैं ऐसे पॉकेट में, तो उससे हो जाता है। हालाँकि हम लोग लेते नहीं हैं, फिर भी लोग डाल देते हैं तो उससे हो जाता है और इस तरीके से लगातार चलता है, लेकिन अधिकतर पैसा हमारे जेब से ही लगता है।
तमाम पत्रकारों को आप देख पा रहे होंगे, बड़े-बड़े पत्रकार जो कि वीडियो बनाते हैं और वो एक तरह से दिखावा करते हैं कि हम दान कर रहे हैं गरीबों को। यूँ समझिए कि वो दान तो करते हैं, लेकिन अपने कमाई का 0.01% भी वो दान नहीं करते हैं और उसको सोशल मीडिया पर डाल करके उससे करोड़ों रुपए का इनकम करते हैं। लेकिन मैं सैल्यूट करूँगा ऐसे बहुजन पत्रकारों को जो कि अपनी खुद की जेब से इतना पैसे खर्चे कर करके और बहुजन समाज पर जो अति पिछड़ों पर अत्याचार हो रहे हैं, जुल्म हो रहे हैं, जाति हो रही है, उसके खिलाफ आवाज उठाने का काम करते हैं।
और ये भी देखिए बताता हूँ, हम लोग अ, टेंपू से भी अ, टेंपू से, कभी बस से भी अ, कभी ट्रेन से ऐसे अ, जब नहीं होता है, चूँकि बाइक भी किसी से माँग कर ही मिलती है, तो जनरली ज़्यादा नहीं मिलती है, अननोन पर्सन को आप भी जानते हैं कि जल्दी बाइक नहीं मिलती है।
जी। नहीं देता, हाँ।
तो अ, हम लोग जो है टेंपू पकड़ कर जाते हैं तो थोड़ा-सा लगता है कि अजीब यार कि मतलब फिर भी सोच कर ये जाते हैं कि चलो यार हम नहीं बोलेंगे तो फिर कौन बोलेगा, सब लोग अपना जब आवाज़ उठा रहा है। इसीलिए जो है हम लोग टेंपू की यात्रा करके ट्रेनों से, बस में अ, धक्के खाते हुए हम लोग जाते हैं और रिपोर्टिंग करते हैं और बहुत जन लोग उसे पसंद करते हैं, हौसला मिलता है और वीडियो पर जब वाह बसंत आह बसंत आता है तो काफ़ी अच्छा लगता है। यही मोटिवेशन है बस।
आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि इस व्यक्ति ने जो भी बातें कही, मैं उस चीज़ का आ, मैं पर्सनली उस चीज़ को देखा हूँ और मैं भी आप लोग अगर मेरे वीडियो पर रेगुलर व्यूअर्स होंगे मेरे वीडियो के, तो आप लोग भी जानते होंगे कि हम लोग किस प्रकार से पत्रकारिता करते हैं। क्योंकि एक बहुजन समाज का व्यक्ति होकर के और आ, सभी जगहों पर जाना, कवरेज करना, बहुजन की आवाज़ उठाने में कितनी बड़ी परेशानियाँ होती है, ये शायद आप लोगों को बताने की जरूरत नहीं है। कई एक बार हम लोग ट्रेन से भी पटना में गए हैं और फिलहाल इनसे परिचय मेरा पटना में हुआ था और अपने समाज के थे, इसलिए हमने इनसे कांटेक्ट किया और अभी मैं कुछ दिनों पहले इनका वीडियो देखा कि इन्होंने सन ऑफ bihar manish kashyap जी से भी मिले और बहुजन समाज पर बात की, बहुजन समाज पर चर्चा की। मैं उस विषय पर इनसे कुछ बातें करने का प्रयास करूंगा। आप पहली बात ये बताइए कि manish kashyap जी से मिलने उनके पास गए थे या वो आपके पास आए थे?
अ, बक्सर में वो आए थे। अ, बक्सर में एक रामजी सिंह है, समाज सेवी हैं, उनके अ, कोई रिलेशन का कोई अ, उद्घाटन था लाइब्रेरी का, तो हमको पता चला कि वो आए हैं, तो उसके बाद हमने, मेरे भी मन में कुछ सवाल जो थे वो उद्वेलित कर रहे थे बहुजन से रिलेटेड, तो हमने गया वहाँ पर और बड़ा मुश्किल से मिल पाया उनका इंटरव्यू manish kashyap का।
अच्छा, आप, आप गए थे वहां पर तो कहीं इस वजह से तो नहीं ना गए थे कि manish kashyap एक बहुत बड़े फॉलोअर्स वाले व्यक्ति हैं, तो कहीं उनके पास जाएंगे तो हमारे भी कुछ फॉलोअर्स हो जाएंगे, या हमारे बहुजन समाज के खिलाफ वो रहते हैं या बहुजन समाज की आवाज़ क्यों नहीं उठाते हैं, उन सवालों को पूछने के लिए आप गए थे?
मेरा मतलब व्यूअर्स या फॉलोअर्स की वजह से कोई रीजन नहीं था और मैं सिर्फ उनके पास इसलिए गया था क्योंकि बहुजन तबका का एक बहुत बड़ा सवाल था, क्योंकि जिस तरीके से मायावती पर वो जब अ, उत्तर प्रदेश का विधानसभा का चुनाव हो रहा था तो उस वक्त मायावती पर टिप्पणी किए थे और एकदम उंगली दिखाकर कहे थे कि किसका तस्वीर है मायावती की तरफ से, मैं नहीं जानता हूँ। तो इसका जवाब लेने के लिए मैं वहाँ पर पहुँचा था। और इसके अलावा अ, इंद्र मेघवाल, जैसा कि आप भी वाकिफ़ हैं, अ, राजस्थान का मुद्दा जो है किस तरीके से अंतर्राष्ट्रीय टेलीविजनों पर चला था, लेकिन ये सन ऑफ bihar जो कहे जाते हैं खुद स्वघोषित हैं, कोई इनको नहीं दिया है उपाधि, तो ये खुद को सन ऑफ bihar कहते हैं।
जी। जी। हाँ, खुद ही बोलते हैं।
तो इनसे मैंने सोचा कि इस मुद्दे पर राय लिया जाए और वो जो दिए जवाब तो कहीं ना कहीं वो सेटिस्फाइड नहीं दिए जवाब।
जी। अच्छा, वीडियोस में आपको यूँ कहिए तो नर्वस होते हुए देखा जा रहा है और लग रहा है कि आपको कुछ लोग घेरे हुए हैं और आप डरे डरे से महसूस हो रहे हैं और सवाल भी आप कर रहे हैं तो डरा डरा सा, क्योंकि कहते हैं कि एक डरा हुआ पत्रकार लोकतंत्र में मरा हुआ नागरिक पैदा करता है, तो आप उस टाइम डरे हुए क्यों महसूस हो रहे थे?
देखिए, डरे हुए नहीं थे, मतलब हम जहाँ पर खड़े थे ना, मेरे जैसे सैकड़ों पत्रकार खड़े थे और अ, मेरे मोबाइल में स्टोरेज, स्टोरेज भी जो है बहुत कम था। और देखिए यही फोटा मोबाइल था, ये फोटा मोबाइल था और एक मेरा दोस्त था, स्वर्ण ही पत्रकार है, तो उसको मैंने बोला कि थोड़ा सा शूट कर लो, तो डर भी था कि वो शूट कर रहा है, वीडियो देगा कि नहीं देगा, क्योंकि अ, जब वीडियो शूट, हाँ अपने फ़ोन में कर रहा था, थो-, सोचे कि थोड़ा सा कर लो।
अपने फोन में कर
अब थोड़ा सा कठिन भी प्रश्न हम करने लगे तो वो लोग जो कहना कि नहीं नहीं चलो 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 लेट हो रहा है, लेट हो रहा है सब लोग। और उसमें जो है, अ, क्वेश्चन कहीं ना कहीं हम जो पूछे और उसका जो जवाब दिए, अ, manish kashyap वो सेटिस्फाइड नहीं दिया। और बात रहा कि आप नर्वस फील हुए, तो नर्वस नहीं हुए थे, लगातार लोग हाँ हाँ कर रहे थे कपार पर एकदम, ठीक ना, जिसके वजह से थोड़ा बहुत खिल्लियाँ मेरे उड़ गई। इसके अलावे अ, उन लोगों को मैं देखूं जवाबों को या फिर जो manish kashyap से उसका सवाल को जवाब को सुनकर मैं अपना रिएक्शन दूं, तो ये बड़ा मेरे लिए डिफिकल्ट हो गया था उस वक्त, इसीलिए मैं, अ, थोड़ा बहुत नर्वस कह सकते हैं हुआ होगा, लेकिन उसको नर्वस नहीं कहेंगे, मतलब भीड़ के वजह से ऐसा होता है, वही मेरे साथ हुआ था, ऐसा कुछ नहीं था कि मैं नर्वस।
और आपने, आपने उस, उनसे एक सवाल का, अ, किया था कि जब से सोशल मीडिया जैसे प्लेटफॉर्म आए हैं तब से बहुत सारे लोग हैं और माइक लेकर के चले आ रहे हैं और पत्रकारिता कर रहे हैं। एक तरह से कहिए तो आपने झोला छाप पत्रकार कहा था, सभी लोगों को उसमें खुद आप भी शामिल हुए, हुए हैं, तो वो आपने क्यों कहा था?
देखिए, हमने कहा था कि जब से सोशल मीडिया की शुरुआत हुई तब से दो कौड़ी के पत्रकार पैदा हो गए और माइक उठाकर पत्रकारिता करने लगे। उसी में से अपनी जगह बनाने वाले manish kashyap, मतलब हम तो है ही, मतलब हम खुद को दो कौड़ी के बोले हैं, लेकिन manish kashyap को भी बोले हैं कि उसी में से अपनी जगह बनाने वाले, किसमें से? दो कौड़ी के ही पत्रकार में से अपनी जगह बनाने वाले manish kashyap खुद को लिखते हैं।
दो कौड़ी में
हमने ऐसा नहीं कहा, खुद को लिखते हैं सन ऑफ bihar, तो इस पर हमने टिप्पणी की थी। और अगर सोचिए कि अगर हम खुद को बड़ा कह देता तो कहीं ना बात फॉलोअर्स और व्यूअर्स की आ जाती और उस मामले में मैं शायद इकाई अंक पर खड़ा हूँ। इसलिए मैंने बड़ा नहीं कहा बल्कि छोटा कहा, क्योंकि मैं छोटा हूँ भी, उतना मेरे व्यूअर्स और उतने फॉलोअर्स नहीं है तो उतना क्यों फेंकूं। इसलिए जो है, जो छोटा खुद को छोटा कहकर जो बड़ा बनने का मजा है वो अलग ही है सर। इसलिए हमने दो कौड़ी खुद को कहा और सिर्फ मैंने दो कौड़ी को खुद को नहीं कहा, उनको भी दो कौड़ी का ही कहा।
उन्होंने उन
लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं तुम अपना इज्जत गिरा दी, ऐसा कुछ नहीं है।
आपने उतने बड़े व्यक्ति के सामने ये शब्द कहा, आपको डर नहीं लगा कि हम बोलेंगे ऐसा, उनको दो कौड़ी का बोलेंगे तो शायद हो सकता है कि बहुत सारे उनके फॉलोअर्स होंगे और हम बहुजन समाज के हैं तो हमारे ऊपर तरंज कसने का काम करने लगेंगे, ऐसा कुछ?
ऐसा नहीं है। देखिए दो कौड़ी के वो भी हैं, दो कौड़ी के हम भी हैं, क्योंकि देखिए उनसे उनके पास जब हम पूछे कि आपका मास कम्युनिकेशन का कोई डिग्री है तो उनके पास कोई मास कम्युनिकेशन का डिग्री नहीं है और मेरे पास भी मास कम्युनिकेशन का डिग्री नहीं है। हम लोग सब सोशल मीडिया के पत्रकार हैं, तो ये अलग बात है उनको उनका फॉलोअर्स ज़्यादा हो गया, मेरा फॉलोअर्स कम है, तो किसी के फॉलोअर्स देखकर उसको मुझे नहीं लगता कि रिस्पेक्ट करना चाहिए, ठीक ना। उसके कंटेंट में कितना जान है, ठीक ना। अब फॉलोअर्स और लाइक पर आप देखिएगा तो आपको पोर्न वीडियो पर भी है, तो फिर ये कोई मायने नहीं रखता है, कंटेंट मायने रखता है। और ये देखिए आपके अकाउंट वेरीफाई है या नहीं है, आपके पेज पर फॉलोअर कितने हैं, सब्सक्राइबर कितने हैं, ये कोई मायने नहीं रखता है। मायने तब रखता है आप जब जुल्म शोषण के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाते हैं और हाशिए पर खड़े लोगों को आप बोलते नहीं हैं। मेरे मुझको गर्व है कि मेरे साथ जुड़े ज़्यादातर लोग हैं वो हाशिए पर खड़े लोगों की आवाज़ उठाते हैं और उनमें से आप भी एक हैं। और ये सब जो है गर्व है, ये मतलब फॉलोअर्स और व्यूअर्स की बात नहीं है। अगर आप वीडियो बनाए और उसका अगर कोई दस व्यूअर देगा तो मैं खुश होता हूँ कि चलिए ये दस जो है ओरिजिनल व्यू है, कोई आऊँ चाऊँ करने वाला नहीं है, चिल्ला कर कोई पत्रकारिता जो है नहीं किया हूँ। जो लोग देखते हैं उससे मैं सेटिस्फाइड होता हूँ।
अच्छा, manish kashyap जी ने आप आपसे एक बात कही थी कि मैं आपको जैसे ही ये वीडियो शूट खत्म होगा मैं आपको पाँच हज़ार रुपये दूंगा, आप खुद जाइए मायावती जी का वहाँ लखनऊ में पार्क जो अंबेडकर पार्क मायावती जी ने बनाया है वहाँ पर आप खुद जाइए और उसका रिपोर्टिंग करिए, उसका जो भी खर्च है मैं दूंगा। क्या ये सच है? उन्होंने कितने पैसे आपको दिए उसके बाद?
देखिए वो पैसे तो मुझको बोले थे लेकिन नहीं दिए और मैं पैसा लेता भी नहीं, और जो अब उस समय बोले थे तो कह देता तो ज़रूर मिलता, लेकिन अगर मैं उस पैसे को लेकर जाऊंगा तो कहीं ना कहीं मेरा ज़मीर नहीं गवाही देगा। और कहा जाता है ना कि ज़मीर बेचकर अमीर हो जाना उससे बढ़िया है फ़कीर हो जाना, ठीक ना। इसलिए मैं सोचा कि मैं खुद जाऊंगा और अपने पैसे से जाऊंगा। अभी थोड़ा सा ठंडी की सीजन चल रही है और हमारे पास चैनल के माध्यम से उतना डॉलर नहीं बन पाता है, उतना व्यूअर्स नहीं आ पाता है कि मतलब ज़्यादा रकम हो और हम लोग चर्चा पर बैठे हैं और ठंडे में निकल कर शूटिंग करके आ जाएँ।
अ, गर्मी का दिन होता है, अ, मुझे लगता है कि फरवरी के शुरुआत में हम लोग वहाँ पर जाएंगे और रिपोर्टिंग करने के लिए आएंगे और manish kashyap की बातों को जो है गलत साबित करके आएंगे।
अच्छा, उन सम, उन लोगों को क्या कहना चाहेंगे जो कि बहुजन समाज के होते हुए भी तमाम स्वर्ण पत्रकारों की बातों को सुनते हैं और उनको लगता है कि नहीं यही लोग सही है और मेरी आवाज़ को उठा रहे हैं। तमाम बहुजन समाज के लोग भी, चूँकि हम लोग भारत के जो मूल निवासी एट्टी फाइव परसेंट है और उन समाज में से भी manish kashyap को फॉलो किया जाता है और उसकी बातों को सुना जाता है, तो क्या कहना चाहेंगे उन लोगों को जो बहुजन समाज के होते हुए भी एक स्वर्ण पत्रकार को फॉलो करते हैं?
देखिए, इसलिए फॉलो करते हैं ना क्योंकि अ, वो चिल्ला चिल्ला कर बोलता है, ठीक ना। लेकिन रवीश कुमार को आप कभी चिल्लाते हुए नहीं देखे हैं, फिर भी आज उनको देख में, देश में देखा जाता है और न सिर्फ देखा जाता है बल्कि उनके फॉलोअर्स और लाइक कमेंट सब ज़्यादा है। रहा बात की अ, वैसे लोग जो है, अब देखिए manish kashyap जो है जिस जाति से है, तिवारी ब्राह्मण सवर्ण है, सवर्णों की संख्या इस देश में पंद्रह परसेंट है और हमारी संख्या पचासी परसेंट है।
जी।
मतलब अगर आज उनके तीन मिलियन फॉलोअर्स हैं तो उसमें नब्बे परसेंट हमारे व्यूअर्स हैं। तो जो लोग नब्बे परसेंट वैसे लोगों को, फालतू लोगों को देख रहे हैं जो आपके अ, मुद्दों को नहीं उठाते हैं, बहकाते हैं, और आप खु-, खुद के व्यक्ति को तहजीब नहीं दीजिएगा तो कहीं ना कहीं ये गलत है। और आप लोग जो है ना, हम कहते हैं अगर एक मिलियन आता है तो उसमें नब्बे हज़ार व्यू जो है पचासी वर्ग का होता है, दस परसेंट उसमें जो है सवर्ण लोग देखता है। और शर्म करना चाहिए जितने सारे बहुजन के लोग हैं, ठीक ना, और अपने बहुजन जितने सारे अ, पत्रकार हैं उन्हें सपोर्ट करना चाहिए और लगातार उनको सपोर्ट करके आवाज़ उठाना चाहिए। न सिर्फ लाइक कमेंट सब्सक्राइबर से भी बल्कि आर्थिक रूप से भी उनको हेल्प करना चाहिए। और हेल्प हम लोग नहीं करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि जब कोई किसी की रिलाई हो जाती है, किसी का गर्दन पर जब छुरा चलने लगता है, बेटी बहनों के साथ छेड़खानी होती है, तब जो है याद पड़ता है बहुजन पत्रकार का।
जी।
उस समय वो नहीं आएगा, manish kashyap नहीं आएगा रिपोर्टिंग करने के लिए।
जी।
उस समय आप जाइएगा, उस समय हम आएंगे। तब हमारी आवाज़ कैसे पहुंचेगी ज़्यादा लोगों के पास, जब ज़्यादा लोग सपोर्ट करेंगे, ज़्यादा देखेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। और यही जो है बहुजन के लोगों में कमी है। उम्मीद है कि आने वाले समय में लोग समझें और सब्सक्राइब करें।
देखिए, तमाम भ्रष्टाचार वाले मुद्दे पे manish kashyap जाते हैं और वहां पहुंच करके वीडियो बनाते हैं और वीडियो उन लोगों का बनाते हैं जो कि गरीब वर्ग के, दलित वर्ग के आते हैं और वहां पर मजदूरी करते हुए नजर आते हैं। कहीं ना कहीं उनका रेलाई करते हैं और वो कहते हैं कि मैं भ्रष्टाचार का रेलाई करता हूं, सिस्टम का रेलाई करता हूं। कभी आपने नहीं सुना होगा कि किसी बड़े ठेकेदार को या बड़े इंजीनियर को रेलाई करते हुए वो तमाम छोटे जो मिस्त्री जो छोटे-छोटे गाँव के होते हैं और शायद उनको दो ढाई सौ रुपये, पाँच सौ रुपये पर काम कराया जाता है, उनको उनके पास पहुंच करके उनकी सर्टिफिकेट, डिग्रीज और आ, पता नहीं क्या क्या चीज़ें उनसे मांग कर मांग करते हैं और उनकी यूं कहिए तो उनकी जो इनकम होती है उस पर भी वो लात मारने का प्रयास करते हैं। तो क्या कहना चाहेंगे, क्या ये सही है?
देखिए अ, manish kashyap चड्डी छाप पत्रकार हैं, सीधे से बात जानिए, एकदम चड्डी छाप हैं। और अ, मेरे बड़े भाई हैं, वो तो मतलब झांट ऑफ bihar कहते हैं, इसको एडिटिंग कर दीजिएगा। अब कैसे देखिए, एक लड़का जो है अब अ, मुजफ्फरपुर में शायद कि समस्तीपुर, मुझे अभी करेक्टली याद नहीं है, एक लड़का जो शिक्षक को गाली दिया है, ठीक ना, और गाली दिया है, manish kashyap वहां पर रिपोर्टिंग करने के लिए कहा गया है और उस पर दिखा रहा है कि देखिए एक बच्चा गाली दीजिए, मतलब उसको bihar से क्या फायदा होने वाला है। हम भी जब रिपोर्टिंग किए थे, पूछे थे तो बोले कि आप कोई भड़काऊ सवाल मत पूछिए, ठीक ना, bihar का विकास कैसे होगा इस पर सवाल पूछिए। अब बताइए कोई टीचर जो है अपने अ, शिक्षा कोई अ, छात्र जो है अपने शिक्षक को गाली देता है और उसके लिए manish kashyap चला जाता है कि बताओ शिक्षक को तुम कैसे गाली दिए। अब इसे ससुरा बिहार का विकास कैसे होगा, कोई हमको बताइए, बताइए।
जी।
इसके अलावा हम देखें कि जो है अ, अ, टेंपू पर टेंपू पर आप देखे होंगे वीडियो, ठीक ना?
हाँ, ऑटो पर 15-16 लोग बैठे हुए थे तो उनको वो रोक करके और सलाह दे रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए।
हाँ, सलाह नहीं दे रहे हैं, मतलब ये ज- एकदम बिल्कुल जज की तरह, बिल्कुल मतलब वैसा तो जज भी नहीं फैसले ले सकते हैं। अब मने माई बहन कह रहे हैं, साला सुली सब कह रहे हैं, आप वीडियो में देख सकते हैं।
हाँ जी,
मुझे लगता है कि ये पत्रकार कम हैं और ये हाँ गुंडा ज़्यादा है और दबंगई है, और वीडियो में इनको देख सकते हैं।
गुंडा ज़्यादा है।
और ऐसे लोगों का मुझे नहीं लगता है कि ज़्यादा जो है अ, अ, टाइम पीरियड है।
अच्छा, कहीं ना कहीं तो वो तो सही है ना कि जब ऑटो पर 15-16 लोग रहेंगे तो दुर्घटना होगी तो उसमें उन्हीं की क्षति हो जाएगी, तो वो ऐसा कर रहे हैं तो उसमें तो कुछ अच्छाइयाँ भी है।
हम्म। अच्छा ही है सर, लेकिन एक समझाने का तरीका होता है ना। हम कहेंगे कि आप जो है इतने लोगों को बैठा रहे हैं और एक्सीडेंट हो जाएगा, लेकिन आपको अगर हम सरवा कहने लगे, माँ बहन की गाली देने लगे, कैसा लगेगा बताइए? अगर जिस लड़के को बोले हैं ना इतना अ- अभद्र टिप्पणी किया, अगर लड़का जो एफ आई आर कर देता है जेल के सलाखों के पीछे चल जाएंगे और मैं इनका son of bihari गिरी निकल जाएगा, ठीक ना। लेकिन यह है कि लोग थोड़ा सा रिस्पेक्ट करते हैं मीडिया गिरी, वो भी तो ऑथोराइज मीडिया नहीं है, ठीक ना।
जी।
अब एगो माइक उठाकर पत्रकारिता करने लग लग रहे हैं और थोड़ा सा लाइक व्यूज ज़्यादा आ गए हैं, इसलिए मतलब खुद को जो है शहंशाह और डंकापति समझने लगे हैं। ये भूल कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि अ, खत्म हो जाएगी और एक वक्त आया ऐसा आएगा कि लोग जो है ऐसे लोगों को देखना बंद कर देगी।
क्या कहना चाहेंगे कि वो पत्रकारिता का जो लक्ष्य होता है, जो कि एक्चुअल मतलब होता है, उसकी गरिमा को वो भूल चुके हैं या अपने समाज को एक यूं कहिए तो आईना की तरह उभरते हुए नजर आ रहे हैं और लोग उनको फॉलो कर रहे हैं, तो आप उनको गलत कैसे कह सकते हैं?
देखिए, फॉलोअर्स तो अ, अश्लील वीडियो पर भी ज़्यादा है, ठीक ना। और एक पोर्न स्टार हैं अ, सनी लियोन उनको कहा जाता है, उनको देखिएगा तो अ, मतलब कि मिलियन में उनके फॉलोअर्स है, मुझे लगता है 20-30 मिलियन है, जबकि manish kashyap के अ, हैं अ, मुझे लगता है नहीं नहीं 3 मिलियन फॉलोअर्स हैं, 3 मिलियन फॉलोअर्स पर हैं।
जी। 5 मिलियन के आसपास है।
तो अ, अब देखिए, अब जबकि अ, सनी लियोन का जो है 20 मिलियन है, तो इस हिसाब से आप कंपैरिजन करिएगा कि अरे उसको तो ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, इसका मतलब अच्छा आदमी है, और सब लोग जानते हैं कि सनी लियोन अ, जो है किस तरीके से वर्क करती है। तो अब बताइए, फॉलोअर्स के हिसाब से देखिएगा तब कौन आपको अच्छा लगेगा?
तो कहीं ना कहीं लोगों को वो चीज़ें पसंद आ रही है तभी तो लोग फॉलो कर रहे हैं, लोगों को अच्छा लग रही है तभी तो वो पसंद कर रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं, तो फिर उसमें गलत वाली कौन सी बात है?
गलत वाली ये बात है अक्सर कि जेन्युइन सवाल है, आप अ, जो मुद्दा है उस मुद्दे पर बात नहीं कर रहे हैं, आप किसी को गाली दे रहा है, आप किसी को जाकर गाली दे रहे हैं, तो इससे विकास नहीं ना होगा बिहार का। आप जातीय का राजनीति करिएगा, इससे विकास नहीं ना होगा। रहा बात नली गली दिखाते हैं, नली गली से भी मुझे लग- नहीं लगता है कि विकास हो जाएगा। और एक ये जो रेलई लेकर आया शब्द, मुझे लगता है अभी बोल रहे थे कि रेलाई जो है ना अभी ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी वाले जोड़े नहीं है, इसे जोड़ना चाहिए। अब सोचिए कि अ, रेलाई जो है कितनी अ, जो लोग पित्त पत्रकारिता करते हैं, जो लोग मास कम्युनिकेशन की पढ़ाई करते हैं, उसमें किस तरीके से शब्दों को और किस तरीके से लहजा में बोला जाता है, ठीक ना, कि सामने वाला व्यक्ति जो है अगर बोले तो मंत्रमुग्ध हो जाए लोग। और जहां पर ऐसे रिलाई कर दिया जाए, सरवा बदमाश, ठीक ना, चोट्टा, ठीक ना। ये सब पत्रकारिता के सब शब्द नहीं है और जो लोग भी ऐसे कहते हैं कहीं ना कहीं वो दूरदर्शी नहीं है, उन्हें इस में दूरदर्शी होने की ज़रूरत है।
समझने की जरूरत है अपने समाज की।
हाँ, सोचने सोच सोच कर समझने की ज़रूरत है। और जो लोग भी बहुजन लोग जो 85 वर्ग से लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि ऐसे लोगों को अनफॉलो करिए और रिपोर्ट करिए, क्योंकि ऐसे लोगों को ना घमंडी हो गए हैं। आज अगर यहाँ पर दलित किसी बेटी का जो है रेप हो जाएगा ना, manish kashyap नहीं आएगा भाई, हम ही जाएंगे और आप जाएंगे और मेरे जैसे जो सैकड़ों बहुजन पत्रकार आएंगे, उस समय manish kashyap जो है नहीं जाएगा।
कहीं
जैसे कैसे हुआ यहाँ पर राजस्थान में जो है जो मुद्दा उठा, ठीक ना, पूरा देश जो है, हाँ, इंद्र मेघवाल का जो जिस तरीके से हत्या हुई मटका को पानी पीने को लेकर, पूरा देश जो है आ, खड़ा था, लेकिन manish kashyap आवाज नहीं उठाया।
इंद्र मेघवाल,
तो उसके पत्रकारिता के आप अंदाजा इसी से लगा सकते हैं कि किस तरीके से जातिवादी और कुंठित ये पत्रकार है और आरएसएस का एक नंबर का दलाल है, ठीक ना। इसीलिए तो जो आरएसएस का दलाल होगा वो क्या ही बहुजन के पक्ष में बोलेगा, उससे सभी लोग वाकिफ हैं।
बहुजन और आरएसएस की क्या संबंध है, शायद बहुजन समाज को ये बताने की जरूरत नहीं है। और एक आरएसएस का व्यक्ति कभी भी बहुजन का विकास कर ही नहीं सकता। इसे आ, मुझे बताना पड़ रहा है क्योंकि अगर आप लोग स-, समझदार होते और इतना समझ में आता तो शायद आप लोग उस आ, चड्डी छाप पत्रकार, चूंकि मैं भी अब कह रहा हूं चड्डी छाप पत्रकार को आप आ, फॉलो नहीं करते, तो मैं सभी बहुजन समाज से निवेदन करूंगा कि आप लोग मेरे कहने से नहीं, इनके कहने से नहीं, बल्कि आप खुद से उस आ, पत्रकार के चैनल पर जाइए जिसको आप लोग पत्रकार कहते हैं, वो तो शायद अभी पत्रकार भी नहीं है, यूं कहिए तो जिसके पास मास कम्युनिकेशन की डिग्री नहीं है वो पत्रकार जेन्युइन तरीके से नहीं है। तो उसके चैनल
नहीं, देखिए, डिग्री तो डिग्री तो हम लोग के पास भी नहीं है, लेकिन मायने रखता है कि कंटेंट कैसा है, ठीक ना। और 90% आप देखिएगा आज तक एबीपी और एनडीटीवी में जाइएगा तो उसमें लोग जो है 90% तो नहीं कह सकते, 75% आपको ऐसे मिलेंगे पत्रकार जिनके पास मास कम्युनिकेशन की कोई डिग्री नहीं है, लेकिन फिर भी अगर लिहाजे में बोलते हैं तो लगता है कि हाँ भाई कोई पत्रकार बोल रहा है, ठीक ना। और ये बोलता है चड्डी छाप पत्रकार तो लगता है कि एकदम बिल्कुल बेसुरा, और इसको इसलिए ज्यादा फॉलो किया जाता है क्योंकि ज्यादा चिल्ला चिल्ला कर बोलता है। अब देखिए कोई भी कोई चिल्ला कर बोलेगा तो नहीं आदमी सोचता कि क्या हो गया क्या हो गया, और उससे आदमी रो कर वीडियो देखता है और उसी से आदमी फॉलो हो जाता है। बहुत सारे तो अनपढ़ लोग ऐसे होते हैं कि कहीं कहीं क्लिक टिप देते हैं, उसी माध्यम से फॉलो हो जाता है, जिसके माध्यम से ये लोग अपने फॉलोअर के बल पर दिखाना चाहता है कि मैं फॉलोअर्स ज़्यादा हूँ इसलिए मैं अच्छे पत्रकार हूँ, ठीक ना। तो फॉलोअर्स जो है सनी लियोन के भी हैं, ठीक ना। ज़्यादा फॉलोअर्स होने से ये नहीं कि आप बहुत अच्छे हैं, ठीक ना। अच्छे तब कहे जाएंगे जब अच्छे कंटेंट को आप उठाएंगे, जो कि ये नहीं उठाते हैं।
और रही बात चिल्लाने की, तो वो कहते हैं ना कि आधा गगरी छलकत जाए भरल गगरिया चुपके जाए, यानी जिस गगरी में आधा जल होता है ना वो बहुत हल्ला करते हुए, ब-, बहुत बजते हुए आवाज करते हुए जाती है, और जो गगरी भरी हुई होती है वो शांतिपूर्वक जाती है। इस कहावत का मतलब आप समझ गए होंगे कि मैं किस तरफ इशारा कर रहा हूं। और रही बात चिल्लाने की, तो चिल्लाते क्यों है manish kashyap जी, मैं इनसे पूछूंगा क्योंकि मैं तो अभी नहीं मिला हूं, ये मिल चुके हैं। तो ये बताइए वो जो चिल्लाते हैं उनको ये एनर्जी कहाँ से आती है चिल्लाने वाली?
देखिए इसका सवाल का जवाब जो है मैं भी ढूंढ रहा था कि ससुरा इतना जो है उतना मतलब दिग्गज दिग्गज इंजीनियर के पास जाता है, मंत्री के पास जाता है, कैसे बोल लेता है।
उस दिन हमारा समझ में आया चार चार को बॉडीगार्ड है और जान लीजिए कि एकदम बहुत निठा है, ठीक ना। अगर उसके सामने कोई टी भी बोल दिया तो समझिए कि उसकी कहानी खत्म, ठीक ना। हम भी वहां पर उठा रहे थे और सवाल भी उठा रहे थे और डांट दे रहा था और डांट देना रहा और आपके चुप बढ़िया भी पत्रकार भी जो है चुप रह जाएगा। क्यों रहेगा? क्योंकि अगर चुप नहीं रहेगा तो समझिए ना कि उसको जो है manish kashyap तो नहीं मारेगा, मतलब ऑन हाँ बॉडीगार्ड से पक्का पिटवा देगा, आपको उठवा देगा, सीधी सी बात है।
अपने बॉडीगार्ड से पिटवा देगा।
इसलिए जब हमने उससे सवाल किया तो एकदम गर्मियाया। आप वीडियो में देख सकते हैं कि हमको अरे मतलब ऐसे उसका वर्ड से आप अंदाजा लगा सकते हैं, अरे तुरे के इसलिए बोल रहा है और हम इसलिए सुन रहे हैं क्योंकि बॉडीगार्ड जो है खड़े थे उसके, ठीक ना। इसलिए सोच रहा अ, कहीं भी जाकर इस तरीके से जो है रिलाई जो है नया वर्ड लेकर आया पत्रकारिता में, इस तरीके से बोल पाता है क्योंकि उसके पास चार चार बॉडीगार्ड हैं, इसलिए।
देखिए, जब बॉडीगार्ड के बल पर जो उड़ता है वो
और ये कोई नहीं जानता, देखिए अब तक का रिकॉर्डेड मैं बता रहा हूँ, ये कोई भी इस चीज़ का खुलासा नहीं किया। मैं उस दिन देखा जो है चार चक्का गाड़ी में जो है वो घूमता है, मतलब एकदम ऐसी लेस है वो गाड़ी, ठीक ना, और चार बॉडीगार्ड है। बताइए अगर आप कितना भी लोअर फैमिली से बिलोंग करते हैं, अगर आपके पास चार गो बॉडीगार्ड हो तो आप किसी को ना रेल दीजिएगा महाराज, आप डीएम एसपी को भी रेल दीजिएगा तो आम आदमी को क्या ही हम कह सकते हैं। और यही रीजन है, जान लीजिए, वो इतना जो चिल्लाकर बोल पाता है कहीं किसी से भी।
देखिए, जब बात सन ऑफ bihar की है तो सन ऑफ bihar खुद को कहता है manish kashyap, लेकिन मैं बिहार में एक प्रथा है कि जो चार लोग बॉडीगार्ड को लेकर के चलते हैं और किसी को धमकी देते हैं तो उसको सन ऑफ bihar नहीं बल्कि गुंडा ऑफ bihar और दलाल ऑफ bihar कह, कहने की जरूरत है। तो हमारे S C S T O B C समाज के भाइयों, आपसे नम्र निवेदन करूंगा मैं कि ऐसे चड्डी छाप पत्रकारों को आप लोग अनफॉलो करिए और तमाम बहुजन पत्रकार जो कि ऐसे ऐसे भाई हैं जिनके पास तो खुद का जेब खाली होता है, लेकिन वो अपने समाज का जेब कैसे भर दिया जाए उस प्रकार से सोच रखते हैं। तो मेरा प्रयास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा। मैं मिलता हूँ एक और ऐसी खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।